हेलोगाइस कैसे हैं अब दोस्तों जैसे का आप देख रहे हैं यह हमें पास एक स्विच है उनली एक स्विच इसमें हम कनेक्शन करेंगे बहुत लोग कहेंगे कि यार यह क्या है एक स्विच में कैसे कनेक्शन हो गया इसमें बहुत सिंपल है तो जो लोग नए हैं माली जो सीखना है समझना है कि स्वीच में connection कैसे होता है माली उसका खार में जब वोड लगा कभी खराब हो गए कुछ गारपड़ी हो गई तो वो कैसे change कर सकते हैं वो कैसे समझ सकते हैं जार हम इस switch में कैसे connection करें हमें को तो आप देख सकते हैं एक switch में दो पॉइंट होते हैं यह single way switch है आपने कभी search किया होगा single way switch two way switch तो यह single way switch है जो normally हम switch में use करते हैं अगर आपने सीड़ी का connection नहीं देखा या फिर सीड़ी connection आपने देखा है कहीं पर लगा हुआ है नीचे से हम on करते हैं bulb जल जाता है उपर जब जाते हैं उपड़ जाते तो वहां से off करते हैं बल बंड जाता है तो वहाँ जो switch लगे होते हैं वह two way switch होता है और तूबных switch के पहचान होती है यहां पर 3 PIN होंगे और यहां पर एक लाइन किची होगी यहां पर कुछ ने कुछ बना होगा जिससे आप समस्क्राइब से की यह टूब स्वीच है जिसमें कुछ भी नहीं बनाई जो साधा है आप समझ सकते हैं यह सिंगल वे स्विच है ठीक है जो नोर्मलि हमारे है ठीक है समझने के लिए दिख सकते हैं यहां पास बल्ब होल्डर है यहां पर दो वायर लगी है ठीक है तो हमें इसमें वाली यह switch लगाना है ठीक है इस switch से इस on off करना है तो इसकी जो एक wire यानि कि जो phase wire है इसको बीच में हमें यहाँ पर लगा देना है तो इसका एक point हमें यहाँ पर लगा देना है दूसरा point यहीं से हमें निकाल लेना है और उसे हम light में लगाएंगे इसके साथ यानि कि अगर यह लम्बी वायर होती हैं तो यहां से हम cut कर देते अकर करके एक point यहां लगाते एक point यहां लगाते तो यह बाहर निकल जाती है न और इसको हम लगा देते हैं अपने light board में यहां से cut है, यहांनि कि switch लगा हुआ है, तो जब switch को on करेंगे, तो यहां पर supply चली जाती है, और जब switch को off कर देते हैं, यानि cut कर देते हैं, बीच पर से यह cut जाता है, तो बल्ब हमारा नहीं जालता है, यहां पर supply नहीं जाती, ठीक है, आप समझ गया होंगे, तो इसका हम connection करते हैं हमने इसको cut कर दिया है ये एक ही wire थी आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ही wire थी हमने वीच से cut कर दिया है यहाँ आपको समझाने के लिए एक point हमने नीचे लगा दिया है तो हमने दूसरा point भी यहाँ लगा दिया इसको हम निकालते हैं बाहर वाइर को निकाल दी है तो जो हम फास बलब है अब देख सकते हैं यानि कि जो भी चीजें हमें चलाना है यानि कि ऐसे ठीक है एक पॉइंट हम ने इसमें लगा दिया तो यह अब क्या हो गया है कि जो बल्ब था इसके जो वायर थी यहां से आकर कनेक्ट हुई इसमें से और एक पॉइंट में लगी हुई और दूसरा पॉइंट में यह वायर लगी है यह दूसरे पॉइंट में यह वायर लगी है एक पॉइंट टिलर से आया और यहां से कट होके दूसरा पॉइंट यहा हुआ है और यहां पर बंड लगा हुआ है ठीक है यहाँ पर देखते हैं और शहीज को तो कमों जरूर करियेगा